Hello everyone, welcome back to our channel yes sir charismatic chemistry. आपका हमारे चैनल पे स्वागत है। सो गाइस, हम कंटिन्यू कर रहे हैं इलेवेंथ की Economics. तो हमने लास्ट टाइम चाणक्य तक कर लिया था, अब हम शुरू करेंगे डेफिनेशन ऑफ Economics से। रियल पार्ट जहाँ से आपकी Economics स्टार्ट होती है वो है Adam Smith से। और इसलिए क्योंकि मॉडर्न Economics में जब भी कंट्रीब्यूशन का नाम आता है तो आ, इनका सबसे ज़्यादा था, जिसने पहली बार कुछ सिस्टमैटिक थियरी दी थी जो हम लोग वर्ल्ड में अप्लाई कर सकते थे, वो थी Adam Smith की। So Adam Smith wealth oriented wealth oriented definition of economics क्या थी? Classical economics मतलब जब सबसे पहले Economics जो शुरू हुई थी, मतलब ये बहुत पुराने एटीन सेंचुरी की ही है सिर्फ, ठीक है। तो इन्हें फादर ऑफ Economics देखिए यहाँ पे बोला जाता है। Has given the wealth oriented definition of economics. इसका मतलब समझाऊंगा आपको मैं कि वेल्थ ओरिएंटेड Economics, अरे wealth oriented definition of economics का क्या मतलब है। Out of his many literary contributions to economics, he is most famous for his 1776 piece of work, An Inquiry into the Nature and the Causes of Wealth of Nations. तो जनरली सब लोग wealth of Nations भी सुने रहेंगे बुक का नाम, wealth of Nations. Adam Smith defines econ economics as a science of wealth. Wealth मतलब पैसा, तो ये किसका साइंस है? पैसे का साइंस है। तो इसमें क्या था? वेल्थ ओरिएंटेड मतलब इसमें क्या बोलते थे वो, आगे देखिए की पॉइंट्स ऑलरेडी दिए हैं। Laissez faire मतलब क्या? Non intervention of the government. अगर सोसाइटी में कुछ बिजनेस चालू है तो बिजनेस में गवर्नमेंट इंटरवीन नहीं करनी चाहिए। अब इनका कहने का मतलब था कि जो भी बिजनेस चल रहा है, जितने रुपए में वो बेचना चाहता है सामान को, उतने रुपए में उसे सामान को बेचने देना चाहिए, चाहे जितना भी इंडस्ट्री हो, चाहे दो हो या चार हो या छः हो। तो इससे क्या होगा, जितनी ज़्यादा कंपनियां आती हैं कंपटीशन बढ़ेगा, और कंपटीशन बढ़ने से उस सामान का रेट कम हो जाएगा, और अल्टीमेटली और नए आएंगे ताकि प्रोडक्शन करते करते वो लोग प्रॉफिट भी कमाएं। गवर्नमेंट को इसलिए ये सब डिस्टर्ब नहीं करना चाहिए। अगर गवर्नमेंट बीच में हाथ डालती है कि इतना टैक्स दीजिए, टैक्स ले सकते हैं, लेकिन इसके अलावा गवर्नमेंट बोली कि इतना ही प्रोड्यूस करिए, इतने रेट पे करिए, तो ये दिक्कत वाली चीज़ है। इसलिए इसको क्या बोलते हैं कि government should not intervene. Capi-, capital and wealth accumulation. तो इसके थ्रू क्या होता है कि जिसको, एक सेकेंड, जिसको जितना बड़ा कंपनी करना है वो कर सकता है टैलेंट के बेस पे, रूल्स फॉलो करते रहे और वो करते। इससे क्या होती जाएगा कि आदमी जितना वेल्थ जमा कर सकता है, जितना पैसा जमा कर सकता है वो करता जाएगा, और अगर टैलेंट है तो वो जमा करते हैं। दैट्स अ कैपिटलिज्म का सबसे बड़ा थॉट। कैपिटलिज्म में क्या रहता है कि आफ्टर पेइंग टैक्स आप जितना पैसा जमा कर सकते हो वो आपका कैपिटलिज्म होता है। वहीं पे सोशलिज्म में क्या होता है, आपको सब में इक्वली बांटना रहता है। अगर समझिए किसी ने पचास रुपया कमाया, किसी ने अस्सी रुपया, तो इसने जो तीस रुपया एक्स्ट्रा कमाए वो इक्वल बांटना होगा, तो पंद्रह यहाँ भी और पंद्रह खुद रखना होगा, तो ये इक्वल हो जाएंगे, ठीक है। तो इस तरह से सोशलिज्म काम करता है। और कैपिटलिज्म में भी क्या करता है कि आपको टैलेंट है, आप जितना ऊपर जा सकते हो जान लीजिए। तो ये है कि capital and wealth accumulation. तो मतलब capital का मतलब क्या होता है, जनरली लाइफ में आप लोग ये चीज़ ध्यान रखो कि मनी से मनी बनाने को capital बोलते हैं। जिस मनी से वापस मनी बनेगा या जिस एसेट से आप बोलूँ तो एसेट, अब आप लोग जान जाओगे कि एसेट्स मतलब क्या होते हैं इलेवेंथ में, अब इसके बाद आपको जानना होगा। एसेट से एसेट बनाने को ही क्या बोलते हैं, वेल्थ। अरे उस पैसे को capital बोलेंगे, ठीक है। जैसे कि आप लोग ने एक घर बेचा, खरीदा और उस घर को बेच के एक और घर लिया, तो आपने क्या पैसा इन्वेस्ट किया था आपने और उससे पैसा बना। शेयर मार्केट में आप जो पैसा डालते हो दैट्स अ capital, उस पर आप पैसा कमा रहे हो, तो पैसे से पैसा बनते जा रहा है, तो दैट्स अ capital होगा आप लोग के लिए, ध्यान रखना है। Nature's of law, nature's law in economic affairs. Nature कैसा है, ओपन एंडेड है ना, जैसे कि नेचर में क्या कोई गवर्नमेंट सिस्टम तो नहीं, इनके अकॉर्डिंग नेचर कैसी है, उसमें कोई भी गवर्नमेंट काइंड ऑफ सिस्टम नहीं है। तो क्या होना चाहिए हमको, इसी तरह से गवर्नमेंट अपना हाथ हटा लेना चाहिए पूरा का पूरा, और as a business natural flow allow करना चाहिए कि अगर कोई इंसान गवर्नमेंट ना होती तो कैसे अपना बिजनेस करता रहता ना। वैसे भी ट्राइब जिंदा है, कुछ ट्राइब डोमिनेट हैं, कुछ लोग नहीं हैं, लेकिन सब रह रहे हैं, जिनको जो जो करना है कर रहे हैं। इसी तरह से बिजनेस में जो भी प्रोड्यूस करना चाह रहे हैं लोगों को प्रोड्यूस करने का पूरा फ्रीडम होना चाहिए, ये कहना मतलब था उनका। Division of labour as an aspect of growth theory. अभी Division of labour क्या होता है, ये वर्ड है, Division of labour मतलब एग्रीकल्चर कोई और करेगा, एग्रीकल्चर से प्रोडक्शन कोई और करेगा, कहीं भी कोई भी प्रोडक्शन कोई और करेगा, और प्रोडक्शन को फिर सर्विस सेक्टर में यहाँ वहाँ पहुँचाने के लिए कोई और यूज होगा। मतलब क्या, बहुत सारे लोग अलग-अलग काम करेंगे। एग्रीकल्चर में भी यहाँ पे खे, खेत में प्लॉइंग करने वाले लोग अलग होंगे, जिसे हम जुताई बोलते हैं। फिर उसके बाद जब कट करना होता है, हार्वेस्ट करना होता है, तो हार्वेस्टिंग वाले अलग होंगे। तो ये क्या होगा, डिवीजन हो गया लेबर का, बहुत सारे लेबर के, तो इससे क्या जॉब बनेगी, Division of labour से क्या जॉब मिलेगी। प्लस दूसरी चीज़ क्या रहेगी, कंपटीशन लेबर्स के बीच में भी रहेगा, अमंग लेबर्स ऑल्सो, लेबर्स कौन, वर्कर्स मतलब, ठीक है। तो ये कहने का मतलब Division of labour. तो Division of labour अगर कब नहीं होता है, जैसे कि कोई सोच ले कि हर चीज़ मैं खुद करूँगा, खेती में पूरा लेके प्लोइंग से लेके पूरा उसको कट हार्वेस्ट करने तक मैं ही करूँगा, तो यहाँ पे क्या हुआ, एक ही इंसान ने पूरा काम कर दिया, तो Division of labour हुआ ही नहीं, कोई और काम पे लगा ही नहीं। तो बार्टर सिस्टम, बार्टर सिस्टम जो पहले का था, बार्टर सिस्टम क्या होता है, आप सामान के बदले सामान, तो समझिए कि वो अगर आपको आ, कोई सेब दे दे, सेब देते हैं तो आप उन्हें रिटर्न में कोई और दूसरा फ्रूट मैंगो दे देते हो, तो ऐसे इसे बोलते हैं बार्टर सिस्टम। मनी नहीं होता। अभी आप क्या करते हो, मनी जाके आपको जाइए तो आप एप्पल मैंगो खरीदते हो, और वो भी जाके मनी के थ्रू ही एप्पल मैंगो खरीदते हैं, ठीक है। लेकिन बार्टर सिस्टम में क्या होगा कि वो आप लोग एक दूसरे के जो सामान है वो एक्सचेंज करोगे जो आप उगाते हो। तो इससे क्या होता है, कभी-कभी बार्टर सिस्टम होने का सब लोग सोचते थे कि भाई अगर यहाँ इनसे मेरे को मैंगो हर साल चाहिए ही रहता है तो मैं क्यों ना खुद अपने ही उगा दूँ, घर के खेत में ही क्यों ना उगा दूँ। तो ये हर चीज़ खुद करने को देखेगा वो इंसान, तो Division of labour नहीं होगा, मतलब काम बटेगा नहीं, ये आपको ध्यान रखना है। तो इनके चारों आप लोग को याद रख लेना है कि इन्होंने क्या क्या बोला था। Laissez faire मतलब non intervention of the government, capital and wealth का एक्यूमुलेशन करने को अलाउ करना चाहिए, Nature's law in economic affairs में रहना चाहिए, जैसे कि फ्रीडम है पूरा, नेचर में कुछ भी ऐसा मतलब स्ट्रिक्ट रूल नहीं है, आपको जो करना है कर सकते, वैसे आपको इकोनॉमी में अलाउ करना चाहिए। Division of labour as an aspect of growth theory, ठीक है, तो इससे होगा। आ, लेकिन बाद में एक्चुअली क्या हुआ आप लोग को बता दूं कि ये डिवीजन, ये जो Adam Smith की थियरी थी, कि स्टेट का इंटरवेंशन नहीं होना चाहिए, ये ग्रेट डिप्रेशन इसके वजह से आ गया, ग्रेट डिप्रेशन आ गया। और ग्रेट डिप्रेशन के वजह से वर्ल्ड वॉर टू हुआ था। और इसके बाद केनीशियन मॉडल आया और केनीशियन मॉडल ने बोला कि इस तरह से खुले आम, खुले आम अगर इंडस्ट्री को अलाउ किया तो इंडस्ट्री वाले गरीब इंसान को चूसते चले जाएंगे, अगर सरकार सहारा नहीं बनेगी, बीच में इनके लिए नहीं आएगी तो क्या करेंगे लोग मालूम है? समझिए कोई रेट, कोई किसी चीज़ का दाम, कंपटीशन समझिए पहले चार रुपया था, फिर बहुत सारे आ गए तो फिर दो रुपये हो जाने चाहिए, दाम घट जाना चाहिए। लेकिन ये लोग क्या बोलेंगे कि चीज़ों के दाम घटते भी रहेंगे तो बोलेंगे भाई हम सब मिलके क्यों इतना सस्ता कर रहे हैं, क्यों ना मिलके पाँच रुपये से ऊपर रेट रखें। तो ये कम होने के बजाय भी ये लोग पाँच छः रुपया रखेंगे। तो इससे इसी को बोलते हैं कार्टल। गुट बना के ये लोग आपको चूसना शुरू कर देते हैं, गुट बना के। तो इससे क्या हो गया, गरीब जनता का दिक्कत होगा। प्लस इसमें सोसाइटी, यूएस जैसी सोसाइटी में क्या हुआ था, वेल्थ बोल रहे थे एक्यूमुलेशन, तो कुछ लोगों के पास बहुत ज़्यादा पैसा आ गया था और बहुत ज़्यादा लोगों के पास बहुत कम पैसा था यूएस में, तो इनइक्वालिटी बोलते हैं इसको। और इनइक्वालिटी से क्या हुआ, जिसके पास पैसा है वो गवर्नमेंट को भी कंट्रोल कर रही थी, ऑफिसर को भी कंट्रोल कर रही थी, लॉ एंड ऑर्डर को भी कंट्रोल कर रही थी। जैसे कि जिसके पास पैसा है वो एकदम गवर्नमेंट में सबको पैसा दे के चुप कराएगा, ऑफिसर लोग को अपने खिलाफ केस नहीं करने देगा, लॉ एंड ऑर्डर में अगर कुछ केस हो भी जाता है तो उसे दबवा देगा और अल्टीमेटली फिर पैसा जमा करता है, फिर मनी एक्यूमुलेट करेगा, तो उससे क्राइम बढ़ेगा सोसाइटी में। फिर उसके बाद सोसाइटी में क्या होगा, सोसाइटी सब कानून अपने हाथ में ले लेगी। तो देखिए वर्ल्ड वॉर टू में क्या होते ये सब उसी का नतीजा था कि पूरा वर्ल्ड डूब गया था, इसलिए इसका नाम था ग्रेट डिप्रेशन। तो चलते हैं नेक्स्ट, अभी हम लोग आगे। अभी Paul Alfred's, Paul Alfred Marshall's welfare oriented definition of economics. Welfare मतलब भलाई, नियो क्लासिकल मतलब क्लासिकल के बाद आए नए classical economist Alfred Marshall has given the welfare oriented definition. वहीं पे Adam Smith ने कौन सा दिया था, Adam Smith ने दिया था वेल्थ ओरिएंटेड, पैसा जमा करिए। और अल्फ्रेड मार्शल का कहना है कि भलाई ज़्यादा करिए। तो वो देखते हैं oriented definition of economics in the book entitled principles of economics. वहीं पे उनकी बुक का नाम क्या था, wealth of Nations, which was published in 1890।
His his definition states क्या था, economic is a study of mankind, study of mankind. वो बोलते थे स्टडी, वो किसका है, साइंस ऑफ वेल्थ। कौन किसके बारे में बोल रहा हूँ मैं, जब वो बोलता हूँ तो मैं बोल रहा हूँ Adam Smith के बारे में। तो ये study of mankind in the ordinary business of life में, it examines that part of individual and social action. मतलब कैसे बताता हूँ, ये सब एक बार पढ़ लेते हैं फिर आगे समझाता हूँ। Part of individual and social action which is closely connected with the attainment and use of material requisites of wellbeing. तो मतलब क्या, एक इंसान समझो फैक्ट्री खोल रहा है, जो पैसा कमा रहा है, और वो अगर सोसाइटी में दे रहा है कि नहीं दे रहा है, सोसाइटी में जो लोग हैं कैसे दे सकता है, टैक्स के थ्रू और फ्री में चीज़ें कुछ दे के। क्योंकि क्या कर रहा है ये जो, अच्छा ये क्यों फ्री में, आप कोई कुछ लोग सोचेंगे फ्री क्यों दे रहे हैं। देखिए जनरली चलता है कि हम सबका इक्वल राइट है, इक्वल राइट है रिसोर्सेज पे। अब समझिए लैंड का कुछ ये पार्ट है हंड्रेड परसेंट, ये हंड्रेड परसेंट समझिए कुछ रिसोर्स है, सोना समझ लिया हंड्रेड परसेंट। अब किसी आदमी को थोड़ा ज़्यादा पता है तो वो क्या करेगा, ये ज़्यादा सोना निकाल लेगा। तो ज़्यादा सोना निकाल लिया इसने अकेले ने, अब इसने पूरा समझिए कि इतना फिफ्टी परसेंट पार्ट कवर कर लिया, निकाल लिया पूरा फिफ्टी परसेंट, फिफ्टी परसेंट पार्ट। लेकिन इसके अलावा और लोग भी थे, इस इंसान को छोड़ के नाइन्टी नाइन लोग और थे, तो नाइन्टी नाइन लोग का भी हक था। लेकिन क्या किया इसने, एक्स्ट्रा फोर्टी नाइन लोगों का हक भी ले लिया ना, देखिए कवर करके। तो क्या करते हैं, इसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है कि ये जो है ये सोसाइटी को वापस दे किसी ना किसी फॉर्म में, किसी ना किसी फॉर्म में वापस दे। तो यहाँ से ये सब आता है कि सोसाइटी को आपको वापस क्यों करना था, टैक्स सिस्टम ये सब इसलिए आता है कि दो आप लोग नॉलेज में थोड़े आगे हो, तो अगर क्योंकि अगर ये लोग अलाउ ही ना, नाइन्टी नाइन लोग आपको अलाउ ही ना करें तो आप तो कुछ कर ही नहीं पाओगे ना, क्योंकि अब गवर्नमेंट है, गवर्नमेंट पे सबका भरोसा होता है, बिलीफ होता है। तो वो लैंड किसने दिलवाया, गवर्नमेंट ने दिलवाया कि इसको करने दो, इसको टैक्स करूँगा, इससे मैं रास्ते वास्ते बनवा लूँगा और आपका भला करता हूँ। गवर्नमेंट पे बिलीफ रखा सब लोग ने, तो इसलिए इसको लैंड लेने दिया। फिर लैंड लिया इसने तो ये सोना निकाल पाया, फिर उससे इसने मनी कमाया। अब ये मनी को इसे रिटर्न करना चाहिए, ये बात होती है। तो समझिए आप लोग कि ये सोशल एक्शन क्या कर रहा है मनी का, तो इंडिविजुअल और सोशल एक्शन से क्या लीड होगा हमारा action which is closely connected with the attainment and use of material requisites of wellbeing. तो वेलबींग मतलब सबके लिए, ना कि खुद के लिए, जैसे कि एजुकेशन हो और बेसिक हेल्थ हो, और फूड हो, शेल्टर हो, ये उसके सोसाइटल एक्शन हो जाएंगे कि वो इंडिविजुअल क्या कर रहा है जो पैसा कमा के, तो ताकि सबका भला होता रहे। Key points of Marshall definition में क्या था, study of an ordinary man, ये ऑर्डिनरी मैन के बारे में पढ़ने के बारे में बोलते थे। Economics is a behavioural science, मतलब क्या ये आदमी के बिहेवियर पे डिपेंड करता है सब्जेक्ट। बिहेवियर कैसे, अगर एक इंसान ज़्यादा, एक सेकेंड, एक इंसान ज़्यादा ग्रीडी है और वो हर जगह जान, उसको दुनिया में हर जगह मतलब बोलते हैं ना कि उसको कुछ दिखाई नहीं देता कि कुछ लोग मर रहे हैं या जिंदा हैं, कुछ मतलब गरीबी से लोग, कुछ लोग पॉवर्टी से मर रहे हैं, तो कुछ नहीं फ़र्क पड़ता। तो Economics यही चीज़ स्टडी करता है कि इस इंसान के पास जो इतना पैसा इसने एक्यूमुलेट कर लिया है और वहीं पे सोसाइटी में people are dying because of poverty, तो क्या करें इसके लिए, ये मनी का क्या करें, तो Economics उसी की पढ़ाई है, ठीक है। तो ये किसको सेंटर में ध्यान रखती है, ऑर्डिनरी मैन को, नॉर्मल इंसान जो पुअर है या मतलब नॉर्मल इंसान, नॉट कि जैसे डोनाल्ड ट्रंप जैसे लोगों को नहीं ध्यान में रखते ट्रंप, इनके हिसाब से ये सही चीज़ कर रहे हैं और ये पब्लिक डिज़र्व करती है पॉवर्टी की, ये लोग कम मेहनत कर रहे हैं तो ये लोग, जबकि उनको पता नहीं कि अमीर हैं तो ये थोड़ा ज़्यादा पहले से इनका ही लोगों पे कंट्रोल है तो ये आज बोल पा रहे हैं। तो इसका मतलब ये नहीं कि गवर्नमेंट अपना हाथ पीछे ले लेगी या इकोनॉमिस्ट अपना हाथ पीछे लेंगे। वो Economics क्या होती है, थियरी है, तो उसके थ्रू वो लोग क्या बोलते हैं कि आपको देना पड़ेगा। इससे क्या होता है, लोगों में अवेयरनेस क्रिएट होती है कि हाँ डोनाल्ड ट्रंप को थोड़ा पैसा वापस तो करना चाहिए ज़रूर, तो ये बात होती है। तो Economics है behavioural science, study of material welfare. Material welfare कैसा मतलब कि आप उन्हें ये बेसिक जो चीज़ें मैंने मार्क की ये सब कैसे आप बांट रहे हो, कितना दे रहे हो, ये सब के बारे में है। और economic is not simply a study of wealth. तो ये सिर्फ ये नहीं होता है, ये बोलने का क्या मतलब है कि ये नहीं होता है कि आप एक सेकेंड, कि एक पर्सन ने पैसा कमा लिया, बहुत सारा ज़्यादा मनी अर्न किया है, इसके बारे में नहीं होता है। तो जो हमारा Adam Smith का मॉडल था कि क्रिएशन ऑफ वेल्थ, कैसे मैं कितने तरीक़ों से पैसा कमा रहा हूँ, वो मेरा Economics है। वो क्या बोलते थे, इसके बाद का स्टेप इंपॉर्टेंट है कि ये कैसे डिस्ट्रीब्यूट कर रहा है सबको, पब्लिक को कैसे दे रहा है, ठीक है। तो ये दोनों चीज़ें, ये आगे का कॉन्सेप्ट भी बताते हैं, तो इनकी जो थियरी है वो भी ठीक है। अब दोनों, अब सोशलिज्म क्या ख़राब है, सोशलिज्म क्यों ख़राब बताता हूँ आपको। जहाँ पे इक्वल, सोशलिज्म का सबसे बड़ा दिक्कत ये है कि अगर समझो कोई हार्ड वर्क कर रहा है, दिन रात मेहनत कर रहा है, और कोई एकदम लेजी है, तो ये हार्डवर्क के थ्रू ये नाइन्टी रुपीज़ अर्न कर रहा है और ये लेजी है तो दस रुपया ही मिल रहा है इसको। तो ये बेचारा अब एटी रुपीज़ जो इसका है वो क्यों बांटेगा इसके साथ, अब इसको फोर्टी दे और अपने भी फोर्टी रख ले, तो मतलब ये तो फिफ्टी फिफ्टी, तो फिर फिफ्टी फिफ्टी जब इक्वल होना ही है दोनों में, तो ये इंसान कोई हार्ड वर्क नहीं करेगा। वो बोलेगा मैं मेहनत करके खून पसीना एक करके भी इतना ही मिल रहा है और ये लेजी इंसान को भी इतना, तो क्यों मेहनत करूं। तो there is no incentive for hard work, no incentive for hard work. तो इनको थोड़ा क्रेडिट तो मिलना चाहिए सो दैट कि सब लोग काम करते रहें, सोसाइटी को आगे बढ़ाते रहें। हाँ, लेकिन इतना भी नहीं कि Adam Smith के जैसे पूरा वेल्थ अपने पास ही जमा कर ले और सोसाइटी को आगे ना दें। तो वो क्या बोलते हैं, मियर क्रिएशन ऑफ वेल्थ नहीं है, आप इसके आगे सोशल एक्शन कैसे तो चाहिए, बेसिक मटेरियल को कैसे आप लोग लोगों में बांट रहे हो। तो आगे चलते हैं अभी। Lionel Robbins, scarcity oriented definition of economics. तो अब देखते हैं, this is the most popular definition of economics Robin in his book entitled An Essay on the Nature and Significance of Economic Science. ये आया था 1932 में, और ये किसके बारे में था, स्कैरसिटी ओरिएंटेड डेफिनेशन। बताता हूँ ये सब क्या मतलब इसका। Economics is a science which studies human behaviour, human behaviour as a relationship between ends and scarce means which have alternative uses. यहाँ देखिए, यहाँ इनका कहना है एंड्स मीन्स हमारी नीड और स्कार्स मीन्स मतलब हमारी नीड को पूरा करने वाले तरीके, वेज। ठीक है, अब इनका क्या कहना था यहाँ पे रॉबिन्स का कि हमारी जो ज़रूरतें नीड्स एंड वांट्स हो सकता है और उनको पाने के तरीके को बीच में जो हर एक ह्यूमन की जो रेस है उसके रिलेशनशिप को बोलते हैं। बहुत सारे ह्यूमन्स हैं, ऐसे समझिए बहुत सारे ह्यूमन्स हैं, इनकी अपनी अपनी नीड्स एंड वांट्स है, सबकी अपनी नीड्स एंड वांट्स है, और इन ये अलग अलग समझिए कि सबकी नीड है, समझिए हाउस की, सबकी नीड है हाउस की, इनकी भी नीड है हाउस की, इनकी भी नीड है हाउस की, इनकी भी नीड है हाउस की। अब इनके तरीके अलग हैं, ये कैसे करते हैं, ये डेली जॉब करते हैं, ये बिजनेस करते हैं, ये बिजनेस और जॉब दोनों करते हैं ये पर्सन।
और इसके बाद ये कुछ हैं जो खेती करते हैं, और ये क्या करते हैं, ये अपना जंगल से झोपड़े बना के लाते हैं और ये घर बनाते हैं। तो इनके लिए खाने का सवाल ज़्यादा हाउस ये क्या करते हैं, सिर्फ जाते हैं टाइम वहाँ से पैसा ला के घर में खिलाने के लिए करते हैं। तो सबकी नीड है हाउस, ठीक है, तरीके अलग अलग हैं, वेरियस मीन्स हैं। और इस घर के भी बहुत सारे, जैसे आगे लाइन में क्या बोला, विच हैव अल्टरनेटिव यूजेस। अब क्या होगा, समझिए जो जगह लेगा हाउस, अब उसका अल्टरनेटिव यूज है, कोई ये हाउस बनाना चाहता है स्टोर हाउस बनाना चाहता है, कोई बनाना चाहता है लिविंग पर्पस के लिए, कोई हाउस बनाना चाहता है ओल्ड पीपल के लिए, सोसाइटी के लिए, कोई ये हाउस बनाना चाहता है जस्ट एज एसेट, अपना खुद का एसेट बनाने के लिए। तो सोचिए अब ये वाले पर्सन का मैंने नी ज़रूरत, मतलब ठीक है सबकी ज़रूरत थी, लेकिन क्यों बना रहे हैं, तो एक तो पहले इनके वांट्स एंड नीड हो गए, क्या इनकी वांट्स एंड नीड थी, हाउस। फिर उसके वेज हैं कैसे वो अचीव करते हैं, तो इसमें मैंने बताया कोई बिजनेस के थ्रू करता है, कोई नौकरी के थ्रू करता है, कोई ज़मीन से लाके सिर्फ जंगल लकड़ी लाके यहाँ पे घर बनाते हैं, लेकिन उसका पर्पज़ अलग है, उसके सबके लिए यूज़ अलग है। कोई ओल्ड पीपल के लिए यूज़ कर रहा था, सोशल कॉज के लिए यूज़ कर रहा था, कोई स्टोर हाउस अपने जो मशीन्स बना रहा है या अपने प्रोडक्ट उनको जमा करके रखना चाहता है, कोई रहने के लिए, और कोई क्या कर सकता है जस्ट एज अ प्रॉपर्टी खरीद रहा है। तो सोचिए, तो इसमें कंपटीशन है सबके बीच में, इसी को लेके, ये हाउस को ले। ऐसे आप हर एक चीज़ को लेके एग्जाम्पल बना सकते हो। एग्जाम्पल ले सकते हो कि देखिए सिंपल एजुकेशन ले लीजिए ना, एजुकेशन को भी ले लीजिए आप, तो सबको कुछ ना कुछ एजुकेशन से ज़रूरत है, सबको एजुकेशन चाहिए, ठीक है। किसी को बहुत बेहतरीन चाहिए, मतलब एकदम आ, जैसे कुछ बच्चे एस एस सी का एजुकेशन, कुछ सी बी एस ई का एजुकेशन लेते हैं, कुछ आई सी एस ई का एजुकेशन लेते हैं, कुछ आई बी बोर्ड का एजुकेशन लेते हैं। देखिए एजुकेशन सब लोग ले रहे हैं, लेकिन अलग अलग टाइप के ले रहे हैं। अब इनकी जो कंपटीशन, इनको अचीव करने के तरीके क्या है, पैसे से ही सब मिलेगा। अब पैसा, ये जो पैसा है किसके पास है, रिच पीपल के पास है। तो रिच वाले का बेटा आईबी में जाएगा, थोड़ा उससे गरीब आईसीएसई, फिर सीबीएसई, फिर एसएससी में जाएगा। तो यही रिलेशनशिप है इनके, जो ये लोग जा रहे हैं यहाँ वहाँ, इनके बीच के रिलेशनशिप को बोलेंगे हम लोग कि Economics है, यही है, ठीक है, आपको ध्यान रखना है। तो इसमें क्या, थोड़ा अगर सबके बच्चे अच्छे रहते तो बीच में आईसीएसई में सबके बच्चे जाते, क्योंकि चलो ज़्यादा सस्ता S S C, C B S E में नहीं जाते और आईबी में नहीं जाके आईसीएसई में जाते, लेकिन नहीं है, सोसाइटी का स्ट्रक्चर दिख रहा है कि बहुत अमीर, क्योंकि यहाँ से फॉरेन जाने के चांसेस ज़्यादा हैं।
तो ये है economics according to Robbins. So key points क्या थे इनके? वांट्स एंड्स आर अनलिमिटेड, मतलब कि हमारी इच्छाएं बहुत अनलिमिटेड। अब ये क्या है, इनका अगर ये बेटा आईबी में पढ़ लिया, बताया ना, इसके बाद इसकी नीड क्या होती है कि ये फॉरेन में जाएगा। फॉरेन में जाने के बाद भी यहाँ जो लड़का गया उसका वहीं पे यूएस जैसी कंट्री में सेटल होने का होगा और वहाँ पे अपने बच्चों को पढ़ाना चाहेगा। तो अनलिमिटेड, देखिए कहाँ से शुरुआत कहाँ जा रहे हैं सब लोग, तो कंपटीशन लग जाएगी। मीन्स आर कंपेरेटिवली लिमिटेड, तो ये जो तरीके हैं अचीव करने, जैसे मैंने बोला स्कूल जाने का, सबको एजुकेशन, तो पैसा चाहिए, तो पैसा जो चाहिए उसको पाने के तरीके बहुत कम है। कुछ, कुछ आदमी लोग बारह तेरह घंटा काम करते हैं तो दो सौ रुपया पाते हैं, कुछ लोग सिर्फ काम भी नहीं करते तो भी करोड़ कमा लेते हैं सिर्फ दिमाग लगा के। तो ये क्या है, और ऊपर से लिमिटेड क्यों है, क्योंकि बहुत कम लोग बहुत ज़्यादा पैसा जमा कर रहे हैं, तो वो जो बहुत ज़्यादा लोग बचे ना पुअर लोग, वो लोग को बहुत कम पैसा मिल रहा है और उसमें भी जॉब नहीं है कि कहाँ से जमा करेंगे। इसी को बोलते हैं कि जॉब नहीं है तो ये पैसा लाएगा कहाँ से, ठीक है। एग्रीकल्चर में भी सिर्फ क्या हो रहा है आजकल, एग्रीकल्चर में भी सिर्फ प्रोड्यूस कर रहा है थोड़ा मोड़ा घर का, अगले साल खाने के लिए इतना ही सिर्फ हो पा रहा है। तो तरीके नहीं है बच्चे को पढ़ाने के लिए, क्या चाहिए, पैसा चाहिए ना, तो money he does not have money, तो वो दिक्कत हो गया। सो हमारी वांट्स अनलिमिटेड है, लेकिन उसको जो अर्न करने के लिए मीन्स है, रास्ते हैं, वो लिमिटेड हैं। Wants are gradable on the basis of priority. आप वांट्स को, किसी की वांट्स है सिर्फ एजुकेशन, किसी के मस्त एजुकेशन किसी के, क्योंकि क्वालिटी एजुकेशन किसी का है कि फॉरेन एजुकेशन, तो सबको देखो हम लोग डिवाइड कर दिए कि नहीं एजुकेशन को ही, ठीक है। मीन्स हैव अल्टरनेटिव यूजेस। अब जैसे कि किसी के लिए पैसे का यूज़ था, पैसा क्यों चाहिए था किसी गरीब को अपने बेटे को पढ़ाने के लिए, किसी को पैसा क्यों चाहिए, क्योंकि उसका जो बिजनेस में उसने खोला है, किसी बिजनेस जो करोड़ रुपया कमा रहा है, उसने बिजनेस, वो अपने बेटे को चाहता है कि वो बिजनेस संभाले, तो इसलिए उसको वो पैसा चाहिए, उसको वो पैसे, तो जो मीन्स है, जो पैसा, उसका सबका अल्टरनेटिव यूज़ है। किसी के लाइफ में सिर्फ उसको दाल रोटी खरीदने के लिए, तो किसी को वहाँ पे सिर्फ क्या करना है, ऐशो आराम, फरारी खरीदना है किसी को उससे, तो ये हो रहा है। तो रॉबिन्स ये बोले थे, ठीक है। तो इनकी थ्योरी भी हम पढ़ लिए। तो यहाँ पे सबका दिया है कि देखिए क्लासिकल के बाद नियो क्लासिकल, फिर मॉडर्न आए। तो यहाँ पे इनका केनीस का आता है, रॉबिन्स, पहले ये केनीस, रॉबिन्स जो थे केनीस को मना किए कि वो नहीं ठीक है, लेकिन बाद में फॉलो अप कर लिए थे। फिर यहाँ पे बीच वाले में मार्शल का हम लोग पढ़ ही लिए। तो इसी के साथ हमारा ये वाला पार्ट भी खत्म होता है। अब नेक्स्ट टाइम जब हम मिलेंगे, हम मिलेंगे ब्रांचेज ऑफ economics से, दैट इज माइक्रो economics और मैक्रो economics के बारे में बात करेंगे, ठीक है गाइस। तो अगर आप लोग को ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे अपने दोस्तों में शेयर जरूर करना, और आप लोग कमेंट करके हमें बताना भी कि आपको समझ में आ रही चीज़ें कि नहीं, ठीक है। तो मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में, till then bye bye and have a great and nice day ahead.